Good morning guys, welcome to current by Shri. आज एक मार्च 2024 और आज के डेट में मैं आप लोगों के एग्जाम को देखते हुए इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आई हूँ। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे और इम्पॉर्टेंट लगे तो आप इस चैनल को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके। थैंक यू. आज का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर रही हूँ। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में जारी वैश्विक बौद्धिक संपदा सूचकांक 2024 में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो इसका आंसर हो जाएगा 42, यानी कि जो इंडिया है वे वैश्विक बौद्धिक संपदा सूचकांक में जो भारत का स्थान कौन सा है तो हो जाएगा 42 नंबर पे है। इसके बाद ये जो वैश्विक बौद्धिक संपदा यानी कि इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स जो है इसको कौन सा कौन जारी किया है? तो यस चैम्बर ऑफ कॉमर्स इसको जारी किया है। और जो आईपी का जो संस्करण है 2024 में बारहवें नंबर पे है, मतलब बारहवां संस्करण हुआ है 2024 में, ठीक है। आईपी इंडेक्स का 2024 में बारहवां संस्करण हुआ है। इसके बाद में गाइस मैं ये बता दूं कि जो आईपी इंडेक्स जो 2024 में हुआ है वे उसमें भारत का स्थान कौन सा है? तो बारह फोर्टी टू नंबर पे है, ठीक है, भारत फोर्टी टू नंबर पे है। और ये टोटल 55 देशों में से भारत का स्थान 42 है। इसके बाद जो भारत है 2023 में भी 42 नंबर पे ही था। इसके बाद अगर टॉप की बात करें, टॉप की बात करें तो टॉप पे संयुक्त राज्य अमेरिका, सेकंड पे यूनाइटेड किंगडम और थर्ड पे फ्रांस रहा और भारत का स्थान 42 नंबर पे। आईपी का आ, मतलब ये होता है कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी वो होता है जैसे कि जो अगर कोई अपने दिमाग से कोई भी चीज़ बनाता है, चाहे वो कोई भी चीज़ हो, जैसे पिक्चर हो गया, लोगो हो गया, कविता हो गया, मूवी हो गया या आ, गाना हो गया आ, या गैजेट हो गया, कोई भी चीज़ अगर कोई अपने दिमाग से कोई भी चीज़ बनाता है तो उसको बोलते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, ठीक है। और आ, कोई सोचे कि हमारी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को कोई मतलब कि आ, आ, कोई चुरा नहीं सके तो इसके लिए लोग पेटेंट करवाते हैं या कॉपीराइट करवाते हैं, कॉपीराइट करवाते हैं। और इन सब की देख रेख के लिए एक 1967 में डब्ल्यू I P O की स्थापना की गई थी। इसकी देख रेख के लिए, मतलब कोई किसी का चुरा ना सके, उसकी देख रेख के लिए 1967 में डब्ल्यू I P O की यानी कि वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की गई। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है, ठीक है गाइस। इसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन है आपके सामने हाल ही में वर्ल्ड गोल्ड काउंसिलिंग में किसे भारत के लिए सीईओ नियुक्त किया गया है? तो ये हो जाएगा सचिन जैन। सचिन जैन को वर्ल्ड गोल्ड काउंसिलिंग में, ठीक है, भारत के लिए सीईओ नियुक्त किया गया है। तो इसका जो वर्ल्ड गोल्ड काउंसिलिंग है वे इसका, इसकी स्थापना 1987 में हुआ था। हेडक्वार्टर लंदन यूके में है और हेड इसके कौन है? तो केल्विन डी हैं। इसके बाद जो तीसरा क्वेश्चन है, वे हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने भारत टैक्स 2024 का आयोजन कहाँ किया? तो इसका हो जाएगा न्यू दिल्ली में, ठीक है। इसके बाद भारत टैक्स 2024 का जो आयोजन हुआ वो कब हुआ था? तो 26 फरवरी से 29 फरवरी तक, और इसमें 3000 से ज़्यादा व्यापारियों ने हिस्सा लिया। इसके बाद चौथा जो क्वेश्चन है, वे फरवरी 2024 में किसने दुनिया की सबसे बड़ी सहकारी अनाज भंडारण भंडारण योजना को शुरू किया? तो नरेंद्र मोदी जी ने शुरू किया। इसके बाद यह योजना सहकार से समृद्धि कार्यक्रम के तहत लॉन्च किया गया है। यह कार्यक्रम दिल्ली में भारत मंडप में आयोजन, आयोजित किया गया और इस स्कीम के तहत देश भर में अनाज स्टोरेज बनाए गए हैं। इसके बाद गाइस पांचवा क्वेश्चन है कि हाल ही में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया गया। और ये विज्ञान दिवस मनाते क्यों हैं? तो जो भारतीय वैज्ञानिक सी वी रमन जी हैं, इन्होंने 28 फरवरी 1928 को रमन इफेक्ट की खोज की थी और इसीलिए ये 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया गया था। और इसी रमन इफेक्ट की वजह से उनको 1930 में नोबेल पुरस्कार भी मिला था। इसके बाद में जो छठा क्वेश्चन है कि हाल ही में डेंगू के बढ़ते प्रकोप के कारण किस देश ने स्वास्थ्य आपातकाल स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा की है? तो हो जाएगा पेरू। जो पेरू है साउथ अमेरिकन कंट्री है। पेरू के कैपिटल बता दूँ जानकारी के लिए, लीमा, करेंसी सोल और प्रेसिडेंट डीना बोलिवार हैं। इसके बाद गाइस जो सातवां क्वेश्चन आपके सामने है वह है कि हाल ही में चुनाव आयोग ने किसके साथ मिलकर मेरा पहला वोट देश के नाम अभियान शुरू किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षा मंत्रालय। हाल ही में <clears throat> चुनाव आयोग के किसके साथ मिलकर मेरा वोट, मेरा पहला वोट देश के नाम अभियान शुरू किया? तो शिक्षा मंत्रालय के साथ, ठीक है। इसके बाद में आठवां क्वेश्चन है कि हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने किस देश के आगा लेगा द्वीप पर, आगा लेगा द्वीप पर हवाई पट्टी का उद्घाटन किया है? तो हो जाएगा मॉरिशस। जानकारी के लिए बता दूँ गाइस, मॉरिशस का capital Port Louis, currency Mauritius rupee और पीएम प्रवीण जुगनाथ। इसके बाद जो नाइन क्वेश्चन है गाइस आपके सामने, वो है कि हाल ही में प्रारंभिक स्तन कैंसर का पता लगाने के लिए सवेरा कार्यक्रम किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो ये जगह हरियाणा। हरियाणा के द्वारा ये जो स्तन कैंसर का पता लगाने के लिए जो कार्यक्रम शुरू किया गया हरियाणा के द्वारा किया गया है। तो जो हरियाणा के जो सीएम जी हैं मनोहर लाल खट्टर, इन्होंने सवेरा कार्यक्रम का उद्घाटन किया है। और इसका उद्देश्य क्या है कि स्तन कैंसर की शीघ्र पहचान और रोकथाम करना है। और ये जो शुरुआत किया गया है तो किसके द्वारा किया गया है? तो मेदांता फाउंडेशन ने गुड़गांव में स्वास्थ्य विभाग <clears throat> के सहयोग से किया है। इसके बाद हरियाणा का कैपिटल चंडीगढ़, गवर्नर बंडारू दत्तात्रेय और नेशनल पार्क यहाँ पे दो इम्पोर्टेंट है, सुल्तानपुर और कलेसर। इसके बाद गाइस टेन क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में इसरो किस मिशन के तहत चार अंतरिक्ष यात्रियों के नाम आ, का ऐलान किया है? तो हो जाएगा गगनयान। और यहाँ पे जो चार अंतरिक्ष यात्री हैं उनका मैं नाम बता दूँ, ये इम्पोर्टेंट है। पहला प्रशांत बालकृष्णन नायर, दूसरा अंगद प्रताप, तीसरा अजीत कृष्णन और चौथा विंग कमांडर शुभांशु शुक्ला हैं। ये चार अंतरिक्ष यात्री जो हैं ये गगनयान जो है मिशन के तहत इनको ऐलान किया गया है। और ये जो पीएम नरेंद्र मोदी जी हैं इनको अंतरिक्ष यात्री पंख दिए हैं। इसके बाद में इसरो, यहाँ पे इसरो की बात हो रही है तो इसरो की स्थापना पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था, हेडक्वार्टर बेंगलुरु। और जो इनके एम डी सी ओ हैं एस सोमनाथ जी हैं। इसके बाद गाइस आज का टेन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। और इसके बाद में टेन क्वेश्चन के बाद मैं आपसे एक क्वेश्चन जीके का देती हूँ, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होता है। तो आज का क्वेश्चन है, भारत देश की खोज किसने किया था? Mahatma Gandhi, Vasco da Gama, Bhagat Singh, Neil Armstrong. Guys इसका आंसर जिस किसी को भी पता होगा आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में इसका आंसर कमेंट करें। और जो कल का क्वेश्चन है मैं उसका आंसर बताती हूँ।